अर्थ के प्रकाशी मांग लिक उपकारी है तिन को स्वर्व जान रागत भरी जो भक्ती गुनवाई इस तोती को उचारी है दन दन तिन ही ते काज संग आज भाए कर जोड़ बार बार बंदना हमारी है मंगल कल्यान सुक तैसो घंचाहत है ओ मेरी ऐसी दशा जैसी तुम धारी है ओ मेरी ऐसी दशा जैसी तुम धारी है शावण शुक्ल पूर्णिवा का दिन और रक्षा बंदन का ये महा मांगलिक प्रसंद थोड़ी बहुत चर्चा करने का मन यहाँ है कि हम रक्षा बंदन के बारे में चर्चा करे है प्रतिवर्ष ही करते हैं हर बार होती है, हर साल होती है एक ही तो दिन मिलता है रक्षा बंदन के बारे में चर्चा करने के लिए मने राजियों के गीत गाने के लिए यदि कोई स्पेशल एक दिन साल में मिलता है तो रक्षा बंदन का ही तो दिन है जब हम विश्णु कुमार मुनेराज की जेजे कार करेंगे अकमपनाचारे मुनेराज को याद करेंगे साथ सो मुनेराजों को बंदन नमुस्तु करेंगे सुबह उनकी पूजन की होगी याद किया होगा चलिए उस प्रसंग की थोड़ी बहुत चर्चा यहाँ आपके बीच में प्रारम करते हैं कहानी सुनी हुई होगी बहुत बार सुनी हैं और प्रतिवर्ष सुनते ही हैं लेकिन फिर भी बहुत कहानी की चर्चा करूँगा और कुछ चर्चा करूँगा कुछ शिक्षा के सम्बंद में कुछ प्रेरणा के संबंद में, कुछ अपने कर्तवियों के संबंद में हमारा जिंतन कैसा होना चाहिए, सोच कैसी होनी चाहिए जिस प्रसंद में हम चाहिए, तो चलिए हम लोग सब चलते हैं थोड़ा पीछे पंचम काल चल रहा है हम लोग चलते हैं चोथे काल में चोथे काल में हम पहुँच जाते हैं उस समय में जिस समय शांतिनात भगवान तिर्थनकर हो चुके थे कुंतुनात स्वामी जल चुके थे अरनात भगवान भी तिर्थनकर हो चुके थे निर्वान भी जा चुके थे अरनात भगवान के निर्वान जाने के पश्चात और मलिनात भगवान के होने के पहले बीच का एक काल और ऐसा कालखंड जिस कालखंड में हुए साथ सो मुनिरायों के ओपर उपसर्ग ने जबजोर कर रख दिया समगर जेम समाज को घटना शुरू होती है उजयनी नगरी से उजयनी नगरी में एक राजा राजे करते थे और नाम था उनका श्री वर्मा नाम थोड़े-थोड़े से याद रखना साल में एक बार रिपीट होते हैं पर रिपीटेशन नहीं होता है तो भूल लियाते हैं राजय श्री वर्मा जेम थे जिन धर्मानुय यही थे मुनी भक्त थे मुनिराजों के प्रती बहुत बहुवान और भक्ती का भाव उनके हर्दे में सदा काल रहता था मन में ऐसा भाव आता था कि कब मुनिराज आएंगे और कम मुनिराजों के दर्शन करने का उसर मिलेगा मन और भावना पूर्ण हुई और उनहीं की उज्जेनी नगरी में साथ सो मुनिराजों का संग अकमपनाचारे के निर्देशन में कहीं से लिहादा हुआ आ गया और वहीं ठहरे उज्जेनी में उसी उज्जेनी नगरी में जमुनि संगर ने अपना इस्थान चुना रुखने के लिए चातर मास प्रारंड हो रहा था सावन लग गया था और मंगल करश इस्थापित हो गए चातर मास की इस्थापना हो गई मानो राजय श्री वर्मा की मनो कामना पूल नो हुई और मुझे इसका इंतिजार कर रहे थे वो गड़ी आ गई उसे भी पता लगा और उसमें भावना भाई की चलो मुने राज के दर्शन करने के लिए चलते हैं चार मंत्री थे राजा तो जिन धर्मानों यही था राजा तो जैन धर्म को मानने वाला था लेकिन जो चार मंत्री थे बुद्धी मान तो बहुत थे लेकिन वे चारों मंत्री जैनियों के विरोधी थे अब जैनियों के विरोधी मंत्री कोई बात नहीं राजा जहां जाएगा मंत्री तो जाएंगी मुनिजंग आया हुआ है दर्शन करने के लिए चलेंगे जब दर्शन करने के लिए वहां पहुँचने वाले थे तो उससे पहले ही अकंपना चारिय उन्होंने अपने संग में इर्देशल दे दिया कि राजा और मंत्री यहां आएंगे हमें कुछ घंटों के लिए मौन लेना है किसी से कोई बात नहीं करनी है सोड़ी सी कहानी है उसको आधार बना करके मैं करूँगा आपके बीच में अकंपना चारिय संग के मिर्देशन साथ सो मुनिराजियों का संग संग को संचालन करना महमली बात है क्या दस लोगों का परिवार नहीं समलता है अपने से साथ सो मुनिराजियों के संग को सवालना उनका संचालन करना उनका निर्देशन करना उनके ओपर किसी प्रकार का कोई संकट नहीं आ जाए ये सारी जिम्मेदारी आचायरियों की हुआ करती है वे आकंपनाचायरे निमित ग्यानी भी थे विशेश ग्यानी भी थे और निमित ग्यान और विशेश ग्यान के दम पर उन्होंने इस बात को जान लिया कि ये कोई सज्जन लोग नहीं है राजा तो योग्य हैं लेकिन मंत्री दुष्ट है क्या करें ये बात सोच करके पूरे संग में निर्देश दे दिया कि मौन रहना है अपने कुछ घंटों के लिए मौन ले लो बो लो आएंगे हैं हमें किसी से चर्चा नहीं करनी है और पूरा संग सास्तों मौन राजों का मौन हो गया राजा और मंत्री आया और कुछ देर आकर के बैटे जब के कुछ देर आकर के बैटे तो मौन राज संग सा मौन है बोलना राजा कुछ पूशने लगे बंदन दरने लगे कोई जवाब नहीं, कोई रियक्शन नहीं स्वरूप में गुट रहने वाले मुने राज़ों को किस से क्या प्रेवजन अरे राजा महराजा नहीं कौन कौन आ जाए उससे क्या परत पड़ता है राजाओं की परवा नहीं किया करते ऐसी अफिक्षा नहीं होती कि राजा महराजा को समराट आकर के बैठे मैं इनको पीछी दे दू मेरी फोटो घेशना भईया में मेरे से आशिरवाद पराप्त कर रहे है वही कोई चेकर नहीं है इस तरह का कुछ देड़ तो चलता रहा फिर मंत्री उन्हें छेड़ना चलू कर दिया राजा को महराज इस बोली नहीं रहे बोलेंगे तो पता लगएगा कितना ध्याने दुकान का ताला खुलता है तो पता लगता है अंदर माल क्या है जवान नहीं गोलेगी तो कैसे पता लगएगीगा अज्यानी मौनम उर्खत से आउंशनम और नमालन क्या क्या उटी फिती बाते राजा समझाने की चेश्टा करते रहे नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है नहीं ऐसा नहीं अरे नहीं तुम जलस समझ रहे हैं ऐसा नहीं है काफी देर हो गई और आदा एक गंडा निकल गया, वे चलो मारा चलते है मंतर, जाने लिए, रास्ते में जा रहे थे, तो जाते हुए ही दूसरी तरफ से एक और मुनेराज आ रहे थे, शाइद, एक मुनेराज और आ रहे थे सामने से, राजा और मंत्री ये चारों जा रहे हैं आपने राजमेल की तरफ रास्ते में एक मनिराज आते हुए मिले क्या नाम था उन मनिराज का शुरुत सागर थे बहुत ग्यानमान थे दुरंदर थे शुरुत के सागर थे अदभुत ग्यान का छेउप्चम था शुरुत आराधिना बहुत की थी उन्होंने इसलिए उनका नाम शुर्त सागर पड़ गया था उपादी थी शुर्त सागर जब सामने से आते हुए देखा इन मुलिराज को और वो मंत्री इदर से आ रहे थे मंत्री उन्हें देख कर गए फिर राजा से कहना शुरू कर थे पर यह देखो एक और आरा है उल्टे सीदे कमेंट्स करना शुरू कर दिया उन मुलिराज के बारे में और यह बेल है और नमालूं क्या है मूर्क है और यह देखो कुछ भी शुरू सागर मुलिराज के रहा नहीं गया उन्हें उन्हें ने टोकना शुरू कर दिया जास्तरार्त हो गया बाद वी बाद हो गया और शुरुत सागर मुहराईल ने उन चारों मंत्री जो अपने आपको बहुत बुद्धी मान समझते थे एक के बाद एक उनकी बात को काटना शुरू कर दिया उनकी बाते कटती रही और वे शर्मसार हो गए बेजज़त हो गए चोटा समझ लेकर के चले गए निरुत्तर हो गए उनके पास में को जवाव नहीं रहा और शुरुत सागर मुहराईज अपने संगत की तरफ आ गए इनको पता नहीं था कि मौन रहना है इन्हें मालूम नहीं था कि आचारे श्री ने कुछ आदेश दिया है इन्हें मालूम नहीं था इसलिए और नियम होता है इस तरह का संग में कि जब आहर चरिया के लिए मौन राज जाते हैं तो आहर चरिया होने के बाद जब लोट करके आते हैं तो आहर के दोरां जो कुछ भी घटना घटित हुई हो उस घटना को अपने संग के मौन राज आचारे के पास जरूर आकर के बतलाते हैं किसी तरह के कोई वीराजना हो गई हो कोई गल्ती हो गई हो कोई चूप हो गई हो उन्हें पता नहीं था कि मौन का आदेश दिया था गटना बत्ला रहे हैं ऐसा ऐसा हुआ मंत्री आ गए राजा आ गए थे मैंने ऐसा जवाब दिया ऐसा जवाब दिया उनको और जब अकंपन आचेहरे मुने राज के चेहरे के एक्स्प्रेशन देखे तो उन्हें लगा कि क् могila कुछ गलती हो गई है मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था क्या बात है बाव पड़ते हुए शुटसागर मने राज ने क्या हो गया कुछ गलती तो नहीं हो गई और फिर बात थोड़ी सी जब ये कही आचेहरे दिर ने, कि नहीं नहीं तुमारी कोई गलती नहीं है, वो नहार को कॉंट आल सकता है, मैंने संद में, यहां आये थे वो लोग, मैंने संद में मौन रहने का निर्देश दिया था, ओ, हो, मुझसे गड़बडी हो गई, मुझसे गलती हो गई आचारिश्री, वा, हार में कुछ लेट हो गए थे कहीं कहीं दूर निकल गए थे, लोट करके आने में देर हो गई थी, इसलिए वो मालूम नहीं था, मुझसे अचारिश्री मुझे प्रायश्री तो प्रदान कीजिए, अब दिखो घटना है दी, प्रतवानु योग की घटना है, पान्व पुरान के अंदर भी घटना मिलती है, अरिमाइश्री पुरान के अंदर मिलती है, जहाँ जहाँ रक्षा बंदन के संदर में थोड़ी बहुत चर्चाए हाई है, हर आचारे अपने अपने यह लेखन करता, अपनी अपनी शेली और अपनी अपनी इस्टाईल में बात करते हैं, कुछ ऐसा कहते हैं, कि अकमप करते हैं, पापियों के साथ में उलजना नहीं, ऐसी घटना, ऐसी परिस्तिती हमारे सामने कई बार बन सकती है, हमारी टेक्टरी में, हमारी शूरूम पर, हमारी दुकान ए., हमारे परिश्चितों उनके बीच में विधर्मियों के बीच में, जैन नीं है। उनके बीच में, ऐसे दोस्तों के बीच में, जिनको जैन धर्म की नॉलेज नहीं है। कुछ भी बात कई बात भी बात ख़ड़ा हो गया। और हमने उनको उटपटंग कहना शुरू कर दिया कि नहीं ऐसी गलती मत करना यदि कोई इर्श्या भाव से निंदा करे जिन मार्ग की छोड़ों ने भक्ती वचन सुन इस वीत रागी मार्ग की वीतराग्टा को अपनाो चांत रहो रहो प्राजित करने की सेष्टा मत करो अर्य सामने वाला पराजित्य व्यक्ती क्या पता क्योंकि जब मान को ठेस पहुंचती है तो फिर ये कुछ बरदाइस्पर नहीं करता है इसलिए जो व्यक्ति आपने आपके लिए सम्मान चाहता है उसे दूसरे का भी सम्मान करना आना चाहिए यदि दूसरे का सम्मान नहीं किया ना तो फिर डड़वड हो जाए दूँ ये सोचता है अपना तो होना चाहिए सम्मान और दूसरे को बेज़ज़त कर तूँ दूसरे को कुछ भी के दू जवान समाल के अपने में रहो कुछ भी करो नहीं भई विधर्मी हैं तो उनके साथ में उलेजना नहीं उनके साथ में विवात नहीं करना किसी भी तरह से ये शिक्षा अपने को मिलती है क्योंकि हमारा तो जहन धर में ऐसा हर प्रश्टन का जवाब है अब आप ग्रमा जी के बारे में कुछ कहने लगो पादेव जी के बारे में कुछ कहने लगो आप ये अ उस समय भी जब इतनी बड़ी घटना शष्ट गई तो तेरह आज भी हमें कितने सम्मौन कर पर रहने का संदिश यह कथा दे रही है यह विचार करना चाहिए चलो कोई बात नहीं गाटना पूरी हुई शुर्ट सागर उन्हेराज ने कहा कि भाई मुझे प्राइश्चत दीजे महराज मुक्सेदल्टी होगी है और अकमपना चारे ने का कि नहीं हम तुम्हें संकट में नहीं डाउ सकते क्या महराज संग पर संकट आने वाला है मैं जाता हूं रास्ते में और वहीं जाकर कि आज राती महीं ध्यान करता हूं वहीं साधना करता हूं नहीं शुर्ट सागर तुम संकट में पढ़ जाओंगी मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता नहीं महाराज, आग्या पतान कीजिए, बहुत आग्रे किया, आचारे जिने निर्देशन दिया, चले गए मार्ग में और मार्ग में जाकर के ध्यान करना शुरू कर दिया, और रात्री में वो जो जिनके मान को ठेस पहुँची थी, जिनके स्वाबी मान को ठेस पहुँची जिनका धमन्ड चूर चूर हो गया था, कुरूर तो थे ही, दुराचारी तो थे ही, जहन धर्म के विरोधी तो थे ही, और उपर से सांप जैसी हालत हुएं, सांप जा रहा है और आपने उसको छेड़ दिया, छेड़ो मत, आपने छेड़ा और इनने डंक मारा, सावधान रहो ने राजियों को क्या लेना देना इन सब बातों से, जगत के इन प्रपंचों में क्यों उल्जें, फिर कोई बात नहीं, वे चारों मंत्री, बली, नमूची, ब्रस्पती और पहलाद, ये चारों मंत्री, योजना बना रहे थे, शर्यंतर रच रहे थे, कुछ न कुछ ऐसा सोच रहे थे कि हमारी इतनी बेज़िती राजा के सामने हमारे साथ में ऐसा हुआ कुछ ना कुछ बदला लेना चाहिए और इन विचारों पूरवक रात को धने अंदकार में महास चलवा रहें लेकर के निकल पड़े रार करेंगे वो तो सब नियते हैं उनके उपसर्थ क्या जाने उपसर्थ क्या होता है यह तो अपना बदला लेने की भावना से निकले थे और जब रास्ते में आ रहे थे तो रास्ते में आते आते ही देखा शुर्ट सागर और यह यहीं मिल गया आप ने ये बोड़ी है जिसने दिन में हमारे को बेज़्जत किया था इसी की वज़े से राजा के निगाह में आज हमारी इतनी बड़ी बेज़्जती हो गई है चलो इससे ही निपट लेते हैं शुर्ट सागर्म राज ध्यान कर रहे थे और उन्होंने तरवारे उठा दी इन्होंने तरवार उठा जी और जैसे तरवार उठाई ही चारोंने चारों तरफ से उन पर क्रहार करने के लिए और देव आ गए उपर से देव आ जाते हैं वैसे रक्षा करने के लिए स्वर्ण से देव उतर करके आ ले अभी भी आ जाते हैं वर्तवान में भी व्यंतर आ सकते हैं अन्य आ सकते हैं वहमानिक देव इस पंचम काल में नहीं आते हैं चौसा काल था देव लोग उतर करके आ ले चारों मंत्रियों को ख खड़े होएं और रात्री बीद गई सुबह उस मार्ग पर लोगों का आना जाना शुरू हो गया हम लोग देख रहे हैं क्या हो रही है मंत्री ये चारों तल्वार लेकर के मुनिराज बीच में मुनिराज ध्यानवस्ता के अंदर खड़े होएं राजा तक चले गई राजा शरी वर्मा तक खबर पहुंच गई तो ये क्या हुआ और राजा को भी थोड़ा बहुत आवास तो था ही विरोध कर रहे हैं संग का विरोध कर रहे हैं घटना पूरी राजा के दिलो दिमाग में गुनने लगी गी ओह हो ये का था और ऐसा और क्या था राजा के आजाने पर देवों ने उनको कीलित से मुकत किया और फिर राजा ने उनका काला मुझ करके गढ़े पर बैठा करके देश निकला दे दे दिया निकल जाओ यहां से चले गए निकल गए वहां से यह निकल करके चले गए और धीरे धीरे वहां से गमन करते हुए पहुँच गए हस्ति नापुन यह वही नगरी है जिस नगरी में उपसर्ग होना है यह वही नगरी है जो रिशब देव के आहार वली नगरी है राजा श्रयांस के द्वारा रिशब देव स्वामी को प्रतम आहार जहां हुआ था अस्तिनापुर में यह वोई नगरी हैं जहां शांतिनाथ आदी तिर्थंकर हुए थे उनके कही कनल्यानक मनाए गए थे अब देखिए यह वहाँ पहुँचे गुद्धिमान तो थे ही और किसी प्रसंग में राजा का दिन जीत लिया हूँ किसी प्रसंग में क्या वताओं आपको शांतिनाथ स्वामी देवो पंचमे चक्रवर्थी थे अपन बोलते हैं शांति विधान में शांतिनाथ पंचम चक्रीश्वर वादर्श काम सुदेवा शांतिनाथ पांचवे चक्रवर्थी कुंतुनाथ कौन से नंबर के चक्रवर्थी थे छटे अर नाथ कौन से नंबर के चक्रवर्थी थे साथवे नंबर के आठवे नंबर के चक्रवर्ती थे सुगों चक्रवर्ती और नौवे नंबर के चक्रवर्ती थे महापद्मु नौवे चक्रवर्ती थे मेगरत भी नाम था उनका नौवे चक्रवर्ती उनके बेटे थे दो एक पद्मराय और दूसरे विष्णुकुमार चक्रवर्ती के बेट महापदमनाम के नोवे चक्रवर्ती और महापदमनाम के नोवे चक्रवर्ती के दो बेटे अब चक्रवर्ती तो चले गए और उनके जो दो बेटे थे विष्टनु कुमार तो दिक्षित हो गए और राजे करते थे पदमराय खास्तिनापुर के राजा थे पदमराय ये पदमराय जो राजा थे इन राजा के आसपास में वहाँ नौकरी और गर उतालाश में पहुंचे वहाँ कहीं कुई नौकरी मिल जाएगी बुद्धि मान तो थी और इतने में उस राजा पदमराय के उपर पडौस देश का जो राजा था सिंग रत उसने आक्रमन कर दिया था तो इन चारों मंत्रियों ने अर्ण बुद्धी मत्ता से सिंग रत से इसको बचा लिया पदमराय को अभर राजा पदमराय बच गए जिनों ने बचाया था उन्हों बहुत खुश हो गए मालूम चला बहुत योग्यता है मंत्री बना दिया हुं कहा कि भै मांगो तो Rabbit मत्री आप ने बनाई दिए है मांगो क्या मांगना है तुमारे हो के नहीं नहीं समय आने पर मआग लेंगे अब देखो आपो, समय आने पर इनों ने क्या मांगा और क्या घटना घटी पूरुम में थोड़ी बहुत सुनी है आप लोगों ने लेकिन ये घटना और ये प्रसंग हमारे को शिक्षा दे रहा है कि जब आप बहुत ज़्यादा प्रसंग हों तो किसी को वर्दान नहीं देना, वचन नहीं देना खुशी में किसी को वचन नहीं दिया जाता, मैं बहुत खुश हूँ, मांग के रहा है नहीं, नहीं, सामने वाला पता नहीं उसका क्या दुरूपीयोग करेगा जब आप बहुत ज़्यादा प्रसंग हैं तो वचन नहीं देवें और दूसरी बात ध्यान रखना, जब आप बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं तब किसी प्रकार का निर्णा ही नहीं देवें दो आपके याद रखना, क्या भाई, अरियन जब बहुत प्रसंग हैं, अरियम जब बहुत प्रसंग हैं, उस समय में क्या करना है बचन नहीं देना और जब आप बहुत गुस्से में हैं तो किसी भी तरह का निर्णा ही नहीं करना आड़ी अजी ज़ब क्योंकि गुस्से में लिए गए निर्णा हैं अनर्थ करवा देंगे, क्रोध अंदा होता है, यह जितने भी निरने होते हैं ना, आत्वत्या करने के, हत्या कर देने के, भाग जाने के, कुई में कुछ जाने के, नस काट लेने के, यह सब काई में होते हैं निरने ही, क्रोध में होते हैं गुस्से में, क्या निरने कर लिया क्या कर वेठे आप नाई नहीं नहीं आप गुस्से में निरने नहीं करना चलो खियर कोई बात नहीं पदमर आए गल्टी कर वेठे बचल दे दिया और फिर क्या था राज ये चलने लगा और साल गुजर गए और फिर साथ को मने राजियों का संग विहार करता हुआ हस्तेना पूर नगरी पहुंचा अम्मनी संद वापस हस्तेना पूर आगया है मंतरी तो घायल शेर की तरह थे समझे लो आप साप की तरह अंदर से तो पीडा थी ही उनको सारे द्रश्य आंकों के सामने गूनने लगे कि इनकी वज़े से हमें देश निकाला मिला था इनकी वज़े से हमारा काला मूँ हो गया था यह की वज़े से हमारी ऐसी दश्य हुई है कुछ ना कुछ करना चाहिए यो जो ना और शड़ियां तर चालू हो गए और सहीं की बात है कि मुनी संद वहीं आकर कि अपना डियार्व गया उन्हे क्या पता था कि यहां वोई है फिर मुनी संद के दब लिहार करता ही है न और कैसे परिस्टितियां होगी साथ सो मुने राजियों का संद कितना बड़ा जेहन समाज होगा आचेरियों की जिम्मेदारी होती है जेहन समाज हुआ आर की चोगों की व्यवस्ता हो सब सब देख करके वहाँ वहनी संगर उग गया संगर उग गया उधर जो बली मंत्री बने हुए थे उन्हें अपना वचन याद आया कि वचन दिया था उन्होंने बरदान मांगने के लिए कई की मांगो क्या मांगते हो अब ये समय आ गया है और योजना बना करके उन्होंने राजा पद्मराय को कहा कि महाराज बहुत लंबा समय हो गया आपको राज़ पाश करते हुए आपको कभी शुट्टी नहीं मिलती है आपके सारे शुट्ट में करमचारी है इनको सफता में एक दिन शुट्टी मिलती है सब जाते हैं जुटी बदल जाती है शिफ्ट बदल जाती है आपको कभी शुट्टी नहीं मिलती है महाराज साथ दिन के लिए भूआओ आप भी आठ दिन के लिए कही परिवार के साथ में और हम ये चाते हैं कि साथ-ाठ दिन के लिए हम भी राज्य करके देख लेए कैसा होता है क्या होता है आपने वचन दिया था पहले वचन की कही थी देख लो आप यह आठ दिन के लिए चले जाओ और आठ दिन का राज्य हमें दे ज पदमराय तो चले गए, पदमराय तो राजा बचे नहीं, अब बली राजा हो गया, अब बली राजा हो गया, तो इस राजा बली ने साथ सो मुनिराजियों के उपर कैसे गोर उपसर्ग किये, शायद, जहां बेटे हुए हैं सब साथ सो मुनिराज, चारों तरफ गास लगा थे उनमें धुआ धुआ भर गया सांस लेने में तकली कैसी परिस्तियां बनी होगी गौर उपसर्ग करना चालू कर दिया कभी दूल फैके कभी कुछ करे कोई और उनको परेशानियों के अंदर डाले चारों सर्म आग लगा देवे गर्मी का समय और उपर से आग और नगा दी क्या हो रहा होगा कैसी परिस्तियां बनी होगी कोई आए उपसर्ग दूर करने के लिए इसलिए कहते हैं पापी उसे उल्जो मत तीवर कशाईों से उल्जो मत ये तीवर कशाई क्या होते हैं तीवर कशाई लोग ये खुद के बिगाड की परवा नहीं करते कि सामने वाले के बिगाड की सूचते मेरा बिगड़ेगा तो बिगड़ जाएगा लेकिन सामने वाले की ऐसी तैसी कर देगे मुझे परवा नहीं है मेरे से कोई मतलब नहीं है मैं खत्रे में पढ़ जाओंगा मेरा जीवन खुराब हो जाएगा, मेरे उपर, कोई परवा नहीं है, सामने वाले के ऐसी करके रखे हो, यह ऐसा नेचर होता है, अब रहा है तो इनको नेको परवा कैसे करम आएंगे, कैसे भुगत में पढ़ेंगे, क्या होगा नर्ग निद्व का सामना करना पढ़ेगा, को कान भी कि मुझैराज बेठें कितना बड़ा संकट सा संकट में थे ग्tech अग्थिस में वह ब्हए और संकट में कि इस नियुका पाहर जाते है बार में जैसे जैसे संकट आता हुआ दिखाई देता है उनकी परिणती है उनका उप्योग उनकी अंदर में चला जाता है और मुनिराज अपने स्वरूप में गुपत रहा करते हैं यहां पर नहीं आए देव तो नहीं आए उदै भी तो काम करता हैं नहीं बना प्रसंग बह विष्णुकुमार और विष्णुकुमार नहीं आते तो है क्यों था मुनिराज कुझे को सब्सक्राइब हो जयाता 5000 कड़न में मैं आप से पुच्छता हूँ गच्चुमाрий मुनिराज का उप सर्ग हम किसने दूर किया था गच्च्चुमार मुनिराज का उपसर किसने किसी ने नहीं सुकोशल मुनिराज का उपसर्ग किसने दूर किया सुकुमाल मुनिराज का उपसर्ग किसने दूर किया कि अधिक पढ़े नहीं है अरे कोण उपसर्ग दूर करें उपसर्ग दूर करने वाला कोई नहीं था उप्योग अंदर में गया और केवल ग्यान ले लिया अंतेकर केवली हो गए दशकुमार मुनिराज पांड़ा मुनिराज युदिष्टिर भीम अर्जुन ये केवल गयान की प्राप्ति होई इनको सिद्धाले में जाकर गविराजमान होई वहगवान बन गए कहां जरूरत है कोई उपसर्ग दूर करने वाला हो अरे मुनिराज अपनी परणती और अपनी उप्योग करने वाले की जरूरत नहीं होती किस की जरूरत है क्यों जरूरत है अशली उपसर्ग तो अपनी परणती विक्रत होने का नाम है असली उपसर्ग तो अपने परिणाम बिगडने का नाम है असली उपसर्ग तो उपसर्ग की तरफ लक्षे जाने का नाम है अरे उपसर्ग के काल में उपसर्ग को दूर करने का विकल्प भी जिने नहीं आता है वे मनिराज तो अपने स्वरूप में ही सदा गुप्त रहा खार निकले और संकटों का सिल्जिला शुरू हो गया और अपने अंदर आगए हैं कोई संकट नहीं होते हैं मनिराजों के उपर संकट नहीं होते हैं लेकिन फिर भी मुनिराजियों के उपर ये किसी प्रकार का कोई संकट हो रहा हो तो उसे दूर करने की जिम्मेदारी होती है इश्रावकों की जवादारी है इश्रावकों की जिम्मेदारी है मनिराज मनिराज के संकटों को दूर करे अदाचित कर भी सकते हैं और क्यों करें नहीं आए लिकल तो नहीं भी करें साथ सो मनिराजियों के उपर उपसर्ग हो रहा है बली अपने मन की घरी घुटी सब निकाल रहा है और देखो आप ख़बर पहुचगी पदमराय तक करें क्या लेकिन निहत्ते राजा हैं नहीं अभी चल नहीं सकती है अब क्या करें गए उपाय क्या है ऐसी इसकिती में क्या करेंगे वो पदमराय जो थे उन्हें कुछ सूजा नहीं कुछ याद नहीं आई कुछ समझ में नहीं आ रहा हैं कैसे उपसर्ग दूर करूँ और पाग्मराय राजा को ध्यान आया कि मुनिराजुँ पर उपसर्ग है और मेरे भाइ भाई विश्टू कुमार दोनों महाँ पाग्म की बेटे थे नोई मेगरत के बेटे थे दोनों और उनसे कुछ चर्चा कर सकते हैं तो उनके बारे में जानकारी लेने के लिए वो बड़े और उनके संग के आचारिये मिले उन्हें पूरी घटना सुनाई तो आचारिये ने कहा कि अरे वो निमत ग्यानी थे उन्हों अपने ज्ञान से जाना विष्लुकुमार के पास में और पुष्पदंत नाम के एक शृलक जी को वहां भीजा उत्तर पुरान कह रहा है अरिवाईश पुरान को यह कह रहा है दिक्षा चीदन की जरूरत नहीं है लेकि उत्तर पुरान यह कहता है कि मुनिय अवस्था के अंदर इस तरह का कारिया नहीं किया जा सकता तो उत्तर पुरान का मैं जब ये बात आई और हकीकत तो क्या होई ली उगी उनकी मनवद्श्या क्या होई जब आकर के का कि तुम्हें ने थो कहते हैं तुम्हें रृद्धि ना कंते नहीं है ने reinforcement साथ ना होड़िकर कर पर रहा Panमा car पास में रिद्धी है आप देखो और हाथ उपर किया और हाथ चला गया विक्रिया रिद्धी क्या होती है विक्रिया रिद्धी ग्यारे वेदें विक्रिया रिद्धी के चौसट रिद्धियों में एक विक्रिया नाम की रिद्धी है एक नहीं है उस विक्रिया रिद्धी के पर बना ले वे चोटा बना ले बड़ा बना ले ऐसा पता लग गया विक्रिया रिद्धी है फिर क्या हुआ फिर भेश इनको बदलना पड़ा योजना बनाई शड़ी अंत्र बनाया मायाचार करना पड़ा मुनी भूमी का की योग आच्रण नहीं दिखाई दे रहा था लेक जोन कर रूभ बना लोग रूभ कहा? जदि आता है दान मामने के लिए और ऐसे खाली हट कैसे चला जाए बांग क्या मंगता है क्या मंगना है क्या माराश तीन पाउभ जमी आ इसमें लगा तीन पाउभ जमी इत्ता सा यह चोटा से इतनी सी साइज और तीन पाउं जमीन मांग रहा है यह क्या है यह ले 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 तीन पाउं जमीन और जैसे ही कहा कि ले लो और फिर विश्णुकुमार स्क्वामी ने जो कि ब्रावन का बेश बना करके आये थे यह विशाल गूप बना लिया मानों इतना विशाल गूप बन गया हो कि वो सूर्य चंद्रमा तक पहुँच गये जोतिश देवों तक पहुँच गये एक पाउं उन्हों ने उधर मेरू परवत पर रख लिया दूसरा मानुच उत्तर सक चला गया कितना विशाल गूप हो गया है और अब तीसरा पाउं कहा पाउं रख लूँ और उसके माते पर रोने लगा गिर गिराने लगा हाथ पाउं जोड़ने लगा बचाओ और फिर पाउं रखा जो भी रहा हो मर्कर के बली तो नरक में चला गया और मुने राजियों का उपसर्ग दूर हुआ साथ सो मुने राजियों का उपसर्ग दूर हुआ और ये दिन था कौन साथ सावन शुकल पूरणी मा का दिन और इस तरह साथ सो मुने राजियों का उपसर्ग दूर हुआ मुने राजियों की रक्षा हुई और बली का हुआ बंधन इस तरह से ये नाम पढ़ गया रक्षा बंधन तीन तरह से मैं रक्षा बंधन के अर्थ करता हूँ रक्षा बंदन के है वास्ताव में रक्षा बंदन परे यहां किसी भी पुराण में कहीं भी प्राचीन गरंथ में उपलब्द नहीं होता रक्षा बंदन शब्दी नहीं है जैनियों का शब्दी नहीं है जैन आगम का शब्दी नहीं है रक्षा बंदन कहीं शास्त्रों में रक्षा बंदन मिली नहीं रहे क्या संधीबिया कहीं रक्षा बंदन नहीं है रक्षा बंदन पर रक्षा बंदन पर रक्षा बंदन पर रक्षा बंदन पर वहीं नहीं कहीं भी एक नाम मिलता है बातसल्य पर्व बातसल्य पर्व मनाया गया मनेराजियो के प्रती बात्सल्य का भाव था और बात्सल्य अंग के अंदर विश्णु कुमार मुनी प्रस्द्य हुए है बात्सल्य अंग में बात्सल्य परव मनाये गया लेकिन चूंकि इस घटना में ये घटित हुआ था कि बली का तो बंधन हुआ और मुनिराजियों की रक्षा कालंतर में रक्षा बंधन ऐसा नाम प्रचलित हो गया हूँ ऐसा संभव है लेकिन एक दूसरी बात रक्षा के साथ रक्षा मुनिराज की और बंधन उनका तो इस तरह से रक्षा बंधन प्रपनिर्ता से विचार किया जाए का हमारी जैन परंपरा तो ये कह रही है कि रक्षा करने का परिणाम भी बंधन का कारण है आगम के बहुत प्रहाण है हमारे पास में जिन प्रहाणों में इस पष्ट रीती से ये बात कही जाती है कि रक्षा करने का परिणाम भी बंधन है बंधन है और बंधन है रक्षा करने के प्रणावों से भी बंधता है जी वले पुन्य बंधता हो पाप नहीं बंदेगा लेकिन रक्षा का भाव है ना वो निरपरादी भाव नहीं है वो भी सपराद भाव है प्रवचंसार की मूल गाथा में 85 नमबर गाथा रक्षा परव हो सकता था, रक्षा दिवस हो सकता था, रक्षा दिवस मनाया जा सकता था, रक्षा के साथ में बंधन, शायद ये रक्षा काथ में जुड़ा हुआ बंधन शब्द, इस बात की और इंडिगेट करता है, ये संदेश दे रहा है जगत के जीवों को, कि इस रक् ऐसा थुड़ी नहीं कि वो बचे रह गए हो मुनस्तान गे गया उनका सुनो प्रत्मानु योग तो तारिफ करेगा प्रत्मानु योग तो गीत गाएगा और हम भी प्रत्मानु योग से विष्णुकुमार मुनिराज के गीत गाएगे हम विष्णु कुमार मुनिराज की जहजे कार करेंगे और विष्णु कुमार मुनिराज की क्यों हम तो विष्णु कुमार भगवान की जहजे कार करेंगे मुनिराज तो उस समय में थे अरनात भगवान के काल में बाद में तो पुनर दिक्षित हुए और पुनर्दिक्षित होकर के साधुना पुल्वकु एवलियान की प्राप्ति कर ली, मिर्वान की प्राप्ति कर ली, आज तो वे विश्नुकुमार मुनिराज नहीं, वे विश्नुकुमार तो सिद्धालय में विराजमान है, पहले अरहंत हुए पिर सिद्धालय में बैठे यह विश्णुक्मार स्वामी को प्रत्मानु योग जैजे कार कर रहा है प्रत्मानु योग घीत गारा है प्रत्मानु योग प्रशमसा कर रहा है लेकिन महापनित टुडरमली साव ने आठमें अध्याय में एक सेंटेंस लिखा यदि कोई धर्म दुद्दी से अनुचित का लेकिन समझदार व्यक्तियों को उच्छे पद छोड़कर नीचा कारे करना योग नहीं है प्रत्मानु योग तो भले प्रशमसा देगा कहानी है कथा है घीत गाएगा मुनिराजियों की रक्षा हो गई है और प्रशमसा की जा रही है की जानी चाहिए प्रसंग है आज यह लेकिन चरनानु लोग से जाकर के पूछो मुनि छूट गया गिर गये चरनानु लोग क्या कहता है आच्रण चला गया वो बावन्य के भेश में जब थे उस समय पीछी कमंडल धारी नहीं हो सकते थे क्या उस समय वो सवस्क्र हो गए वस्क्र सहीत हो गए उस समय में निरगरंत मुनी नहीं बचे मुनी दशा नहीं बची अब मुनी दशा जाती रही अरे अरे कहां मुनी पग ऐसी उतकरष्ट अवस्ता और कहां उतकरष्ट मुनी अवस्ता से गिर कर ये कहां श्रावत अवस परिणाम अच्छे नहीं है शडियन के परिणाम ये अच्छे परिणाम है मायाचारी के परिणाम ये अच्छे परिणाम है धोका देना किसी को धोके से बंदी बना लेना ये अच्छे परिणाम है आंगा याचना के परिणाम ये अच्छे परिणाम है जमीन मांग रहे हैं ल से करणानु यो गुणस्तान गिरने की बात कहेगा और ड्रव्यानु योग यह कहेगा किया रहे हैं कि तीन कशाय शोगणी कि अवाव जन्निवी शुद्ध परिणती शुद्धो पयोग जो कायम था चटे साथ में गुणस्तान की भूमिका में हाज वो दह्शा नहीं है आज वो पुझज़ता नहीं भची है कुछ समय के लिए ही सही लेकिन मुनिबत तो चुठ गया है तीन अनुयोग निशेत कर रहे हैं तीन अनुयोग अलग-अनुयोग है गजन की शेली है सब अपनी अपनी इस्टायल में बात करते हैं प्रतवानु योग अपनी इस्टायल म पैनी में कारणानु यहां है कि गुनस्तान चटा सातुप क्पड़े सात्वहां वहां हमने कहते हैं? सब्सक्राइब दिंदा करने लगा ज़ैता है आज आपका नहीं देख़ते हैं दुनिया वर में कैसी इसकीतिया कपड़े फैमली है मतलत अब वो दशा नहीं है कपड़े पेने वाली जो दशा है मुँनी दशा जैसी नहीं हो सकती है कहर चलिए जो कुछ भी हो यह दूसरे प्रकार की बात हुई कि दूसरे प्रकर का अर्थ हुआ कि रक्षा करने के परणावों से बंधन पहला अर्थ क्या किया था पहला अर्थ क्या किया था साथ सो मुनिराजूं की रक्षा और बली का बंधन रक्षा बंधन दूसरा अर्थ क्या किया रक्षा करने का भाव भी कर्म बंधन का कारण है त कशा का। रख्शा का भाव हो हुद धीतराग भाव हो मगन रहने वाला उससे बंधन नहीं होताना दो अर्थो दूत्रा अर्धु रक्षा बंधन बंधन करते हैं नियम को बंधन करते पर प्रतिज्या को, प्रतिज्या में बंद जाने को मानो ये रक्षाबंधन पर ये संकल्प दे रहा है कि आप रक्षा करने के लिए प्रतिबत हो जाएं आप ये प्रतिज्या लेवें कि कभी धर्म और धर्मायतनों के उपर किसी प्रकार का उपसफर आएगा तो हम उनकी रक्षा की प्रतिग्या लेदे, कैसे रक्षा बंधन, कौन दूर करेगा, मुने राजियों के उपसट को कौन दूर करेगा, श्रावत नहीं करेगे तो कौन करेगा, हम नहीं करेगे तो कौन करेगा, क्या ये रक्षा का संकर्प लेने का फर्व नहीं है, क्या रक प्राणों की कीमत पर भी देव गुरु धर्म की सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारी है अकेले देव गुरु धर्म ही नहीं चेया आइकनों की सुरक्षा की अनायतन नहीं देव गुरु धर्म और देव गुरु धर्म के उपासक देव के उपासक गुरु के उपासक धर्म के उपासक उनकी भी रक्षा करने की जवादारी हमारी है अब ये तो कितना उत्तम पर्वेह, क्या तद्खालिग परिस्कितियों के उसमें में जा करके, देखो आप कैसे संकर्फ लिये होंगे, स्रावकोने सुचा होगा, अरे कितना जेहन समाज होगा बोलो इस समय आप, साथ सो मुनिराज हैं तो साथ सो मुनिराजों के लिए साथ सो चोके लगते होंगे तो साथ हज्जारों लोग तो कम से कम रहते होंगे कम से कम हज्जारों लाफों जहन घर परिवार नहीं होंगे वहां हस्तिना पूर जहन नगरी हुआ करती थी चारों करब जहन नगरी जहन समाज अरे मानों श्राबकों ने संकल्प किये हो के अरे यह जब एश्नुकुंद कुबार मुनिराज ने आ कर के इतना बड़ा काम किया हम नहीं कर सकते थे हुआ अकेला क्या कर लेता क्या कर लेती उसकी सेना, यदि सारे श्रावत लोग मिलकर के एकत्रित हो जाते उपसर्ग को दूर करने के लिए, संकल्प लिए होंगे सबने, मुने राजियों का उपसर्ग दूर हो गया, भावनाएं भाई होगी, विचार आये होगे, उनकी वैयावरती शुरूर होगी, है अहार इस तरह के लिए, उनके लिए बने होंगे, उस समय में, खुशियां मनाई होगी उन्होंने, खुशियां तो मनी होगी लेकि खुशियों के इसास साथ में खष्ट भी तो दिख रहा है, नया उपसर्ग तो नहीं हो रहा है, लिगा आठ जिन से हो रहा है, उपसर्ग क की जेजे कार करने का पर्व, मुने राजियों के स्वरूप को समझने का पर्व, मुने राजियों के बताए हुए मार्ग पर चलने का पर्व और का ये बांधने के चक्तर में बुलच करके रह गया ये, रक्षा रक्षा की चक्तर में को हम किसकी रक्षा करे और रिज़र चल रहा है दुनिया भर में यह भी इतियासी के हैं सब जहन इतियास की नहीं लेकिन पुराने समय में राज़पूतों के समय में इस तरह के गड़ना कई बार गड़ी है इतियास में दी जाकर के देखो तो किसी राज़पूत राज़ा की ऊपर जब किसी तरह का कोई संकड आया तो राज़पूत राज़ा की पत्नी रामी ने अपने भाई के पास में रक्षा के लिए सूत्र भेजा संदेश के रूप में और फिर वो जो भाई है वो सुरक्षा करने के लिए आ गया अपनी बह타ी बहन की भी अगीली बहन की नहीं है राज्य की अवड़क्षां बहती से जहन समाज में के रक्षा नहीं होनी जाए है Is www.sangkaton.com कि इसी पर भी कोई भी आ सकता है showers महराजा दश्रत के संकर्ट के काल में तो केकरई ने रक्षा की इनकी अगर इंटा हो गया रक्षा तो करनी चाहिए थी अगर रक्षा कर रही है उनकी अब क्या है इसमें कहां गम रह गया है कि यहीं की ruka करे सबको सब की रक्षा की जानी चाहिए वस्काव में तो धर्म रक्षा का प्रसंग है अ और सही बत्वाँ में आपको ड़क्षा दो प्रक्रकर की होती एक निश्चय से रक्षा और व्यावार से रक्षा चेकाई के जीवों की रक्षा का जब प्रसंग आता है तो व्यावार से रक्षा है साधर्मियों की रक्षा देवुरु धर्म की रक्षा का जब प्रसंग आता है तो व्यावार से रक्षा है अरे निश्चे से रक्षा है अपने परिणामों की रक्षा क्या अपने परिणामों की रक्षा नहीं की जानी चाहिए परकी ही रक्षा करेंगे अनंत भव हमने दूसरों की रक्षा करकर के बिताए हैं कब करेंगे अपने आपकी रक्षा कब बचाएंगे अपने आपको मित्यात्व से कब बचाएंगे अपने आपको विकार से, कब बचाएंगे अपने आपको विकारी भावों से, कब बचाएंगे नर्व निगोजादी गतियों में परिव्रमन करने से, कब आएगा ऐसा प्रसंद। माँ भाग्य से हैन्श मिल लिया है हुमारे निजग रक्षा करने। परिणामें बिगड़ पाएं परिणाम नहीं भिड़ जाएं भावना भाव व्चाएंगे नहीं हुनी तेगी ऐसी रक्षा रखिषूरी तो इन से और बाकि तो क्या दम है और गैसे आप से पूछता हूं मैं आपक्ष्टों मिलड़ाज ने रख्षा की ए नहीं गरीब अपने आपकी रख्षा की थी उन्होंने अपने बिगड़ते हुए परिणामों से अपने आपकी रक्षा की थी बिगड़े ही नहीं बिगड़ते हुए परिणामों से क्या परिणाम बिगड़ नहीं जाए परिणाम बिच्वित नहीं हो जाए स्वरूप से बाहर नहीं निकले और फिर अंगर में चले जाए नहीं है क्या सोचते होंगे क्या चिंतन चलता होगा अपने स्ववाव में सुरक्षित रहने वाले मुनराजयों को किसी प्रकार का कोई संकट नहीं है हमें काई का संकट है संकट तो उसको है विचारे को मित्यात्यों के प्रणाव में कशाय के प्रणाव में जले जा रहा है स हमें काई का संक्ट है संक्ट तो बली के बाते पर मन रहा है कशायों की आग में जल रहा है हमें काई का संक्ट है हम तो अपने आत्म स्ववाव की आराधना में सदाकाल सुरक्षत है देहे पर संक्ट आता है तो देहे के संक्ट को संक्ट नहीं मांते है मने राजों को शरीर का संकट संकट नहीं दिखाई देता है बाहरी उत्सर्ग उत्सर्ग नहीं दिखाई देते हैं बाहरी प्रतिकूलता है प्रतिकूलता है नहीं दिखाई देती है क्या सोचते हैं क्या चंतन चलता है क्या धारा बैती होगी स्वयन सुरक्षित जहत का परमाणूं परमाणूं सुरक्षित है कोई किसी का नई बिगाड़ता है दुनिया में कोई किसी का बिगाड़ सकता नहीं है दुनिया में कोई किसी का बुरा कर सकता नहीं है यह माननेता यदि बला बुरा करने की माननेता यदि है हमारे हिर्दे में तो समझ लीजी आप यह अनर्थ कर रहे हैं, यह उपसर्वे हैं, इससे बचाओ अपने आपको, कर्तर्व की माननेता से बचाओ, मैं करता हूँ, दिमाग पर, सर पर जो कर्तर्व का बोज सवार है, उससे बचाओ अपने आपको, तो यह पर्व का जो समय है, आज का जो यह प रक्षा की बात कर रहा है और व्यवहार से साधर्मियों की ऊपर कोई संकट आएगा तो हम साथ में खड़े हुए हैं किसी भी तरह का और देखो कई तरह की संकट आते हैं भाई साथ आप कोचिए नमारा जब यह जिन मंदिर बन रहा था प्रतिष्टा यहां की हो रही थी तो साधर्मियों ने उस संकट के कालने भावना वाईना कि नाए हम साथ खड़े हैं यही तो है रक्षा बंदन रक्षाबंदन कब मनाएं मेरा कि मैंद पर सब्सक्राइग कि ऑगर रहा हूं न falar कि अब है रख्चा के जाईगी मुर्णचय नोगलियारी विन उनते चुर्ष मेन्घवा सब्सक्राइब यसा मेरा बिसे घ्लमलब भूर मेंड़ म मनायो जाने व्लबky एवरी डे, एवरी इसमेंट, हर समय, हर समय रक्षा करो अपने आपकी और हर समय रक्षा करो अपने बच्चों की, कैसे रक्षा करें, टीवी में उल्जे हुएं से रक्षा करो, मोबाइल में फसे हुएं से रक्षा करो, बच्चों की, उन्हें बचाओ, गलत रास्ते पर जा का उपाए है वस्तु स्वरूप के विचार के बिना रक्षा होती नहीं है आत्म सवाओ के अवलंबन के बिना ये जीव सुरक्षित हो सकता नहीं है इसलिए यदि आप सच में सुरक्षित रहना चाहते हैं और अपने परिवार को सुरक्षित बनाए रखना चाते हैं, तो बचाईए उन्हें, गलत रास्ते पर नहीं, सत पत पर लाईए उन्हें, मुक्ती पत पर लाईए, जिन्मानी का राह दिखाईए, जिन्मानी का रास्ता दिखाईए, तत्व ज्यान का रास्ता दिखाईए, वस्तु स्वरुप का विचार करने की प्रेरा दीज हैं तो फिर मुनि रज़ों की सुरक्षा फिर जनवानी की सुरक्षा होती तब जातर कर एक रख्षा अपमें मनाना सार्तक वह सर्फें है और हगित में रखी ल्नीपा य। पिर इननों ने रक्षा नहीं हो गया आप तो सुरक्षिन हो गए नो भैसा आप तो हाथ में रखी बंदी आप तो कुछ नहीं होगा रख्षा बंदन के दिने एक्सिरेंट नहीं होते होंगे बचाती नहीं है राकी भिरो अरे भाई हर ख्षन बचाओ अपने आपको बहुत कम समय है जीवन बहुत दुरलब है अपने इस जीवन को जितना आप आडमबरों से उलजनों से बचा सको उतना बचाओ जितना बचने के प्रेत्न कर सको उतना बचने का प्रेत्न करो आज तो ये सावन का आखरी दिन है और कल से शुरू हो रहा है बाद्रमास लोगों को दे दो संदेश लोगों को के दो भीया यदि आप अपने आपकी सुरक्षा चाते हो तो थोड़ा सा समय निकालो बादमा शुरू हो रहा है तरसे थोड़ा सा समय निकालो अपने आप के लिए सुर सरक्षा कवच्ष़ तयार कीजिए जिसके माध्यम से फिरचाए कोई भी संकट आजाए फिरचाए बिजनस पर संकट हो तकान पर संगट हो परिवार पर संगत हो हम उलक्षित रह सकते हैं दो नो función की सुरक्षा दोनों ही प्रकार की सुरक्षा पूर्वक हम स्वेम सुरक्षित रहे हम सवका परिवार सुरक्षित रहे इसी पवित्र भावना से मैं अपनी बात को यहीं दुराम निजनिधी निजमें बताई यह अनत उपकार है उसके लिए जिनवाणी मा को बंदनाशतवार है कर दोक्षित रहे हम सब्सक्राइब कर दोफचे हम सब्सक्राइब